Hello everyone, welcome to my YouTube channel logic pathshala. My name is Himani Chauhan. तो आज के इस वीडियो में हम करेंगे 13 ऑफ मई 2020 के current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, लास्ट की वीडियो में मैंने गलती से 13 बोल दिया था, जो twelfth of May current affairs थे, तो वहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेंशन कर दिया था कि गलती से मैंने 13 मई बोल दिया है। आज हम 13 मई के क्वेश्चंस करेंगे, कल हमने ट्वेल्थ ऑफ मई के क्वेश्चंस करे थे, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होइएगा। तो आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगी। आई होप सो आप सभी को वीडियो पसंद आए, आपको एक्सप्लेनेशन मेरी समझ में आए। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। देखिए, आज की हमारी जो फर्स्ट वीडियो है, फर्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारे पास, किस संगठन ने वैश्विक ऊर्जा की समीक्षा 2020 रिपोर्ट जारी की? तो अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने वैश्विक ऊर्जा की 2020 की रिपोर्ट जारी करी। इस रिपोर्ट में उन्होंने ये बताया कि जो दुनिया भर में कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होती है उसके उत्सर्जन पर रोक लगाई जानी चाहिए और जो ऊर्जा की मांग है जो निरंतर बढ़ती जा रही है उसको उजागर करना इस रिपोर्ट का उद्देश्य था। तो ये जो रिपोर्ट जारी करी गई थी ये अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा रिपोर्ट जारी की गई थी। आइए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, किस संगठन ने चेचक पर स्मारक डाक टिकट जारी किया? तो अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ ने, देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने इसे डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर किया था। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। डब्ल्यू एच ओ और संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी ने दुनिया से चेचक के उन्मूलन के 40 साल पूरे होने के मौके पर एक स्मारक डाक टिकट जारी किया है। यानी 40 साल हो गए हैं किसको, चेचक के उन्मूलन के लिए। तो इसी उपलक्ष्य पर संयुक्त राष्ट्र और डब्ल्यू एच ओ ने मिलकर ये स्मारक डाक टिकट जो है वो जारी किया है। अगर बात करें चेचक, तो देखिए चेचक जो है एक विषाणु जनित रोग होता है। इसके टीके की जो खोज करी गई थी वो एडवर्ड जेनर के द्वारा की गई थी, चेचक के टीके की खोज। यहाँ पे दो टर्म आए हैं, एक है संयुक्त राष्ट्र और एक है डब्ल्यू एच ओ। दोनों के बारे में जानते हैं। संयुक्त राष्ट्र की अगर बात करें तो ये एक ऐसी एजेंसी आप कह लीजिए या ऐसी संस्था है जो पूरे विश्व भर में शांति और सिक्योरिटी यानी सुरक्षा को मेंटेन करने का काम करती है। इसकी स्थापना हुई थी 1945 में और इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, संयुक्त राष्ट्र का, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है यूनाइटेड नेशन। दूसरी बात हुई है डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 1948 में। इसके हेडक्वार्टर है जेनेवा, स्विट्जरलैंड में जगह है जेनेवा, वहाँ इसका हेडक्वार्टर है। एंड इसके जो डायरेक्टर हैं उनका नाम है टेड्रोस टेड्रोस एडमॉन, ये इसके जो है वो डायरेक्टर हैं, एडनॉम इसके डायरेक्टर हैं डब्ल्यू एच ओ के। तो ये दोनों बातें ध्यान रखना, अगर देखिए संयुक्त राष्ट्र और डब्ल्यू एच ओ आपके ऑप्शन में मिलेगा तो ये दोनों ऑप्शन ही जो होंगे वो सही होंगे, तो इसलिए दोनों बातें आप ध्यान रखें। Move on to the third question. Third है हमारे पास भारत का सबसे बड़ा खेल सम्मान, जो हम क्या कहते हैं खेल रत्न प्राप्त करने वाले किस एथलीट ने संन्यास का ऐलान किया है? तो ये किया है दीपा मलिक ने। ऑप्शन इसका डी बिल्कुल राइट आंसर है। दीपा मलिक जो है वो एक एथलीट हैं जो कि पैरा ओलंपिक्स गेम खेलती हैं। इन्होंने अभी हाल ही में संन्यास की घोषणा करी है। ये विकलांग भारतीय खिलाड़ी हैं। जो विकलांगों की स्पोर्ट चैंपियनशिप होती है उसका नाम है पैरा ओलंपिक। तो इन्होंने 2016 में पैरा ओलंपिक में शॉर्ट पुट में रजत पदक जीतकर इतिहास रचा था। यानी इससे पहले किसी ने भी, मतलब जो विकलांग खिलाड़ी है उसने मेडल हासिल नहीं किया था, इन्होंने मेडल हासिल करके इतिहास रच दिया था। और इन्हें 2012 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो अभी हाल ही में इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा यानी संन्यास लेने का ऐलान कर दिया है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चन है हमारे पास, राष्ट्रीय तकनीकी प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया गया था? तो इसे मनाया जाता है हर साल 11 मई को। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है। अब ये क्यों मनाया जाता है? देखिए नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है 11 मई को। तो यहाँ से अगर एक बात ध्यान रखना, 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को भारत ने सफलतापूर्वक पहली बार परमाणु परीक्षण किया था। बेंगलोर में ये परीक्षण किया गया था। उस समय भारत के जो प्राइम मिनिस्टर थे वो अटल बिहारी वाजपेयी थे। इसी के उपलक्ष्य में, यानी जो परमाणु परीक्षण सफल हुआ था, इसी के उपलक्ष्य में 11 मई को उन्होंने ऐलान किया था कि राष्ट्रीय तकनीकी प्रौद्योगिकी दिवस जो है वो मनाया जाएगा। तो ये ध्यान रखना है, इसके पीछे का रीज़न भी आपको पता होना चाहिए फॉर योर नॉलेज. ऐसा नहीं कि एग्जाम में आपको लिखने के लिए आएगा, बट आपको पता ज़रूर होना चाहिए। तो ध्यान रखना, राष्ट्रीय तकनीकी प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है 11 मई को। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है हमारे पास, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने काम की अवधि को 8 घंटे से बढ़ाकर कितने घंटे कर दिया है? तो अगर बात करें आजकल कोविड नाइन्टीन से बहुत ज़्यादा उद्योग और व्यवसाय प्रभावित हो रहे हैं, क्योंकि कोई उद्योग नहीं चल रहा, कोई व्यवसाय नहीं चल रहा, तो आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो गई है। तो जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, उन्होंने जो कारखाने हैं पहले 8 घंटे काम किया जाता था, अब उसको बढ़ाकर 12 घंटे कर दिया है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
यानी जो उद्योग हैं और जो व्यवसाय हैं उन्हें दोबारा पटरी पर लाने के लिए, यानी दोबारा से उनकी मतलब जिस मुकाम पे वो थे वापस से उसी मुकाम पर पहुंचाने के लिए जो कारखानों में काम है उसके घंटे बढ़ा दिए हैं। नए निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए और श्रमिकों के हितों की रक्षा करने के लिए इस काम को किया गया है। तो ये किया है मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने। तो ये भी ध्यान रखना है कौन सी सरकार ने किया है, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। सीएम का नाम मैंने अभी बताया शिवराज सिंह चौहान एंड गवर्नर का नाम है लालजी दास टंडन। अभी लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मध्य प्रदेश जो है वो मध्याह्न भोजन प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया है कोविड नाइन्टीन के तहत। जो प्राथमिक और माध्यमिक स्कूल के बच्चों के माता-पिता हैं उनके बैंक खातों में ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। इसके अलावा जीवन अमृत योजना, योद्धा कल्याण योजना, संकल्प योजना, ये सभी मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा शुरू कर की जाने वाली हाल फिलहाल में ही सभी योजनाएं हैं। तो जितना ज़्यादा current affairs को लिंक करके पढ़ेंगे उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा एंड उतना ही ज़्यादा आपको उससे क्या मिलेगा, फ़ायदा भी मिलेगा, क्योंकि करंट को जितना लिंक करके पढ़ा जाता है उतना जल्दी याद करने में उसको आसानी होती है। आइए बढ़ते हैं सिक्स क्वेश्चन पे। हरिशंकर वासुदेवन का हाल ही में निधन हो गया है, वे किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो हरिशंकर, आप यहाँ पे साइड में पिक्चर देख सकते हैं, ये हरिशंकर वासुदेवन की पिक्चर है। ये एक इतिहासकार थे, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। इन्होंने यूरोपियन और रूसी इतिहास, यानी हम कहें तो भारत रूस संबंधों के ये विशेषज्ञ थे और अभी इनका हाल ही में निधन हो गया। काफ़ी अच्छे विशेषज्ञ माने जाते थे, तो इनको याद रखना है। जो फेमस देखिए, चाहे वो किसी भी फील्ड से हो, कोई इतिहासकार हो, फेमस पत्रकार हो, अभिनेता हो, अगर किसी का निधन हुआ हो तो वो आप सभी के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनता है क्वेश्चन। तो ध्यान रखना, हरिशंकर वासुदेवन इतिहासकार थे और इनका हाल ही में अभी निधन हुआ है। सेवन क्वेश्चन देखिए क्या है, किसने lab electronics gadget paper road currency नोटों को सैनिटाइज करने के लिए स्वचालित यूवी सिस्टम विकसित किया है? तो ये विकसित किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। देखिए डीआरडीओ ने इसे क्यों विकसित किया है, जो रोड वगैरह पे आजकल आप देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा करेंसी पड़ी हुई मिल रही है, तो ये खतरा है कि उस करेंसी पे कोविड का जो वायरस है वो हो सकता है। तो उन नोटों को सैनिटाइज करने के लिए एक ऐसा गैजेट बनाया गया और उसका नाम भी रखा है डी आर यू वी एस। ये इसका नाम है गैजेट का, defence research ultraviolet sanitiser इसका नाम है गैजेट का और इसे बनाया है डीआरडीओ ने। इस डिवाइस से क्या होगा, जो मोबाइल फ़ोन होंगे, ऐसा नहीं सिर्फ नोट नोट ही इससे सैनिटाइज हो सकेंगे, जो मोबाइल फ़ोन है, जो आईपैड है, लैपटॉप, पेपर, करेंसी नोट, ये सब जो है वो इससे सैनिटाइज किए जा सकते हैं। और इसमें इस्तेमाल होंगे यूवी रेज, यानी अल्ट्रावायलेट रेज के द्वारा इसमें जो है वो सभी चीज़ों को सैनिटाइज किया जाएगा। अब बात हुई है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की फुल फॉर्म होती है defence research and development organisation. ये हमारी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो डिफेंस में, डिफेंस के लिए जो भी नई चीज़ें डेवलपमेंट करी जाती है वो ये संस्था करने का काम करती है और आजकल ये कोविड नाइन्टीन में बहुत ज़्यादा अपनी भूमिका निभा रही है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नाइनटीन फिफ्टी एट में और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। ये भी आप रख सकते हैं, इनका जो मूल वाक्य है वो है बलस्य मूलम विज्ञानम, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। और डीआरडीओ के चेयरमैन जो है वो जी सतीश रेड्डी जी हैं। तो ये सारी बातें भी आपको इस क्वेश्चन के साथ साथ जो है वो याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए एट्थ क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में नरिंदर बत्रा को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। आप यहाँ पे साइड में पिक्चर जिनकी देख रही हैं, ये नरिंदर बत्रा की पिक्चर है। इन्हें अभी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का अध्यक्ष बनाया गया है। अब जो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की बात हुई है, इसकी स्थापना हुई थी 1924 में। इसका हेडक्वार्टर जो है वो स्विट्ज़रलैंड में एक जगह है लाजेन, ये यहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। एंड इसके सीईओ का नाम है थियरी व्हील। थियरी व्हील या जो एफ I H है यानी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ है, उसके सीईओ का नाम जो है वो थियरी व्हील है। तो ये सारी बातें भी प्लीज़ आप ध्यान रखें। नाइन क्वेश्चन देखिए क्या है, किस देश में रविंद्रनाथ टैगोर की पचासवीं जयंती के अवसर पर सड़क का नाम उनके नाम पर रखने की घोषणा की है? यानी अभी रविंद्रनाथ टैगोर की पचासवीं जो जयंती थी उसके उपलक्ष्य पर एक देश है ऐसा जिसने अपने रोड का नाम रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर रखने की घोषणा की है और ये की है इजराइल ने। ऑप्शन ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं इन्होंने इस तरीके से यहाँ पर रोड का नाम में टैगोर लिखा हुआ है, तो इन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर के सम्मान में इसको किया है और इसका नाम भी इन्होंने क्या रख दिया, टैगोर स्ट्रीट इसका नाम है। तो ये इजराइल में किया गया है। एंड अगर बात करें जो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, उन्होंने हमारा जो राष्ट्रीय गान है जनगण मनगण और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान, इन दोनों को लिखा है। 1933 में उन्हें नोबेल प्राइज से भी साहित्य में सम्मानित किया गया था। तो ये भी बातें आपको ध्यान रखनी बहुत ज़रूरी है जो आपको क्वेश्चन के अलावा चीज़ें बताई जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, टेंथ क्वेश्चन क्या है, एक जुलाई 2020 से सऊदी अरब में पाँच परसेंट वैट को बढ़ाकर कितने प्रतिशत करने की घोषणा की है?
तो देखिए जो सऊदी अरब है उसने अभी पाँच परसेंट से बढ़ाकर जो वैट है उसको फिफ्टीन परसेंट करने की घोषणा की है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते कम तेल की कीमतों के कारण जो उनके देश में आर्थिक मंदी आ गई है, उसको उससे निपटने के लिए उन्होंने इस पर जो वैट है उसको बढ़ा के पाँच से बढ़ाकर कितना कर दिया, पंद्रह कर दिया, यानी कितना बढ़ाया है, दस प्रतिशत बढ़ाया है। तो इस तरीके से माइंड को सेट करें कि क्वेश्चन ऐसे आ गया कि पाँच से कितना बढ़ाया गया तो दस प्रतिशत बढ़ाया गया एंड हो कितना गया, पंद्रह प्रतिशत हो गया। तो दोनों हिसाब से ध्यान रखने चाहिए क्वेश्चन कि बढ़ाया कितना गया और अब बढ़ा के कितना हो गया। तो अगर ऐसे याद रखेंगे तभी एग्जाम में सिलेक्शन हो सकता है। तो आज की current affairs के तो क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होते हैं। I hope so सभी को क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन समझ में आई। एंड अभी भी अगर किसी को डाउट हो किसी क्वेश्चन में या फिर आप मुझसे कोई क्वेश्चन करंट का पूछना चाहते हो जो आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज का क्वेश्चन देखते हैं जिसका आंसर आप सभी को बताना है। किस देश ने अपनी नई मुद्रा तोमान की शुरुआत की है? तो ऑप्शंस में आपके पास सामने है, आप मुझे बताएं ए बी सी डी में से कौन सा आंसर सही होगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर चेक कर लेते हैं। सो, देखिए लास्ट वीडियो में आपको मैंने एक क्वेश्चन बो, बोला था कि आंध्र प्रदेश की किस शहर में प्लास्टिक फैक्ट्री में गैस का रिसाव से बड़ा हादसा हुआ था। तो उस गैस का नाम भी आप ध्यान रखना चाहिए आपको, उस गैस का नाम है स्टायरीन। उस गैस की वजह से हाल ही में प्लास्टिक फैक्ट्री में बहुत बड़ा हादसा हुआ था और ये हादसा हुआ था विशाखापट्टनम में। तो ध्यान रखना, जो भी करंट से रिलेटेड हादसे हुए हैं, कुछ भी हो रहा है, वो सभी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और सभी के साथ साथ आपको महत्वपूर्ण जानकारी भी दे रहे हैं। तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक ज़रूर करें बिकॉज ये मेहनत आप देख ही रहे हैं कि आपके लिए कितनी मेहनत की जा रही है। एंड आप प्लीज़ सभी के साथ इसे शेयर करें एंड प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। थैंक यू एंड मिलते हैं नेक्स्ट डे के current affairs के साथ। All the best for your success.